हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड यानी National Board of Examination, short form में NBE बोलते हैं इसको। इसमें आई हुई एक नई वैकेंसी, नई भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। यहाँ पे असिस्टेंट के लिए, जो जूनियर Senior Assistant है उसके लिए, प्लस यहाँ पे अकाउंटेंट के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पे केवल 12वीं पास क्वालिफाइड स्टूडेंट यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में कैसे आपको आवेदन करना है, एप्लीकेशन फ़ी क्या है, लास्ट डेट क्या है और इसका एग्जाम कैसे होगा, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल वाले बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लीजिएगा ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले आप इस Official Website पर आ जाइएगा। ये N A T board dot E D U dot in, National Board of Examination, इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। वहां क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब जैसे आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा, देख सकते हैं 11 जुलाई 2020 को एक नोटिस जारी हुआ है, recruitment notice for various post, advertisement number इतना, और यहाँ पे एक मॉक लिंक भी है। तो आपको सबसे यहाँ पे ये वाला क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। देख सकते हैं यहाँ पे recruitment notice for various post. Friends, आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को आप लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन समझ में आए। आप आधा अधूरा जानकारी लेके वीडियो को स्किप कर देते हैं। अगर आप सीरियस कैंडिडेट्स हैं तो वीडियो को अच्छे से देखिए और लास्ट तक देखिए। तो मैं इसे ओपन करता हूं। जैसे मैं यहाँ पे ओपन करूंगा तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है और ये जो है आपको पीडीएफ यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट जो है जारी हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा, जो कि यहाँ पे 10 पेज का पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे दिखाई देंगे, जो कि यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट डेट्स बताए गए हैं, जो ऑनलाइन स्टार्टिंग है 11 जुलाई 2020 से, आज है 14 तारीख, थोड़ा सा लेट हुआ वीडियो। उसके बाद से देखिए यहाँ पे जो लास्ट डेट यहाँ पे बताया गया है, क्लोजिंग डेट 31 जुलाई 2020 तक आप इसका लास्ट मतलब आवेदन दे सकते हैं, इससे आप नहीं दे सकते हैं। तो यानी 31 जुलाई 2020 तक आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे एग्जाम डेट बताया गया है 31 अगस्त 2020 को। मे भी हो सकता है ये आगे बढ़ भी सकता है कोरोना के वजह से या कोरोना के जो भी प्रभाव होंगे उसके अनुसार, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन और एज और कितना सैलरी मिलेगा और कितना पोस्ट यहाँ पे दर्शाया गया है। तो देखिए Senior Assistant के लिए पे मैट्रिक्स 7 होगा और 18 पोस्ट है। और यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है 27 वर्ष से कम होना चाहिए। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे बताया गया है कि डिग्री फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या बोर्ड, और यहाँ पे बताया गया to qualify examination as may be prescribe by NBA। तो आपको यहाँ पे डिग्री अगर धारक हैं तो आप यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं और साथ साथ आपको एग्जामिनेशन लिया जाएगा, वो एग्जाम आपको पास करना होगा। मैं बताऊंगा अभी आगे चल के कैसे आपको एग्जाम देना है। दूसरा यहाँ पे Junior Assistant जो कि लेवल 2 होगा, इसका पे मैट्रिक्स सैलरी, और यहाँ पे 57 पोस्ट है। बहुत ही अच्छी वैकेंसी ये वाली, जिसमें यहाँ पे केवल क्वालिफिकेशन मांगा गया है सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन यानी बारहवीं क्लास केवल आप क्वालिफाई हैं तो आप यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। और साथ साथ आपको proficiency in use of computers and basic software package, तो आपको यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर के बारे में जानना जरूरी है, जिसको अगर आप A D C A D C A किए हुए हैं तो भी आप यहाँ पे आसानी से आवेदन दे सकते हैं। उसमें आपको ये नेटवर्क पढ़ाया जाता होगा, विंडोज पढ़ाया जाता होता, ऑपरेटिंग सिस्टम, लैन आर्किटेक्चर, ये जानकारी आपके पास होना चाहिए क्योंकि ये एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो आप यहाँ पे आवेदन दे सकते हैं। जूनियर अकाउंटेंट्स के लिए आपको बैचलर डिग्री पास होना चाहिए मैथ या स्टैटिस्टिक्स से, जो कि मात्र सात पोस्ट है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं three years experience in dealing with accounts in some government, देख सकते हैं यहाँ पे ये जानकारी मांगी गई है with knowledge of computer based accounting. उसके बाद से स्टेनोग्राफर, स्टेनोग्राफर को सबको पता है फ्रेंड्स कि टेन प्लस टू क्वालिफाई मांगा गया है और इसमें तीस बटा अस्सी वर्ड पर मिनट आपको शॉर्ट हैंड टाइपिंग आना चाहिए, तभी आप यहाँ पे आवेदन कीजिएगा, अन्यथा स्टेनोग्राफर के लिए आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। स्टेनोग्राफर आपको स्टेनो आना चाहिए तभी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे बताया गया candidates will required appear in the test in general English shorthand and typing to be conducted by the board. तो यहाँ पे जनरल इंग्लिश शॉर्ट हैंड यहाँ पे टाइपिंग आपको लिया जाएगा और सबसे पहले वरीयता उनको दी जाएगी जो दो साल का स्टेनोग्राफर का एक्सपीरियंस रखते हैं, तो उनको सबसे ज़्यादा डिजरेबल मतलब वरीयता दी जाएगी। तो यहाँ पे इस तरह की वैकेंसी है। अब चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं कैसे सिलेक्शन होगा और कैसे आपको आवेदन करना है। तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए फ्रेंड्स आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, यहीं पे आपको रजिस्ट्रेशन का लिंक मिल जाएगा। चलिए मैं इसे नया टैब में ओपन कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए इस तरह से आपको मिल गया। अब आपको इस तरह से वेबसाइट खुलेगा तो आपको बारी बारी से क्या करना है, यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करते जाना है। उससे पहले आवेदन करने से पहले मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहूँगा कि इसका एग्जामिनेशन फ़ी क्या रखा गया। तो फ्रेंड्स एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये प्लस जीएसटी चार्ज यहाँ पे लगेगा एग्जामिनेशन फ़ी के लिए। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो कौन भरेगा, यहाँ पे केवल जनरल कैटेगरी के लिए। उसके बाद से जो, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे S C, S T, P W D, O B C से आते हैं उनको साढ़े सात सौ रुपये प्लस जीएसटी के रूप में यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ी देना होगा। तो ये है एग्जामिनेशन फ़ी। और यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यहाँ पे ये जानकारी इसी पीडीएफ में आपको मिल जाएगी। चलिए मैं यहाँ पे बताता हूँ कैसे आपको आवेदन करना है। अगर आप सीरियस हैं तो एक बार आप इस पीडीएफ को जरूर पढ़िएगा। यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों वर्जन में दिया गया है। आप इस पीडीएफ को पढ़ेंगे तो आपको पूरी इंफॉर्मेशन समझ में आ जाएगी। तो चलिए हम यहाँ पे डायरेक्ट आपको रजिस्ट्रेशन करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं आप रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे चूज करेंगे कि आप किस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो उसके अनुसार आप क्या करेंगे, यहाँ पे पोस्ट चूज कर लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे अपना दोबारा से नाम लिखेंगे। उसके बाद से यहाँ पे जेंडर चूज करेंगे।
उसके बाद से जेंडर चूज करने से आपको यहाँ पे कैटेगरी चूज करना है, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो चूज करना है। उसको चूज करने के बाद से आपको यहाँ पे फिजिकली चैलेंज, जो लोग शारीरिक रूप से विकलांग है वहाँ पे यस नो में टिक करेंगे। उसके बाद से अपना यहाँ पे जन्म तिथि चूज करेंगे, जो भी आपका जन्म तिथि है। उसके बाद से आप यहाँ पे नीचे में आएंगे, यहाँ पे नीचे आप आएंगे तो देखिए आपको यहाँ पे नेशनलिटी चूज करना है, आपका इंडियन होगा। उसके बाद से अपना आधार नंबर लिखेंगे। उसके बाद से यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर, दोबारा से अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पे ईमेल आईडी, फिर से दोबारा से ईमेल आईडी और जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे टिक कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पे आपको ये कैप्चा भर के सबमिट करना है। यहाँ पे सबसे पहले जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स मैंने जैसे आपको बताया, मैंने यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन फिलअप कर लिया। अब मैं यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करूंगा तो देखिए ये कैप्चा भरने के लिए बोल रहा है। तो मैं इससे क्या करता हूँ, इस तरह से टैब ओपन होगा आपके सामने भी, और ये मैं सिंपल सा कैप्चा है, आप इसे सेम सेम भरेंगे। उसके बाद से यहाँ पे सबमिट करेंगे। जैसे सबमिट करेंगे देखिए यहाँ बोल रहा है kindly use OTP received on your mobile number या ईमेल आईडी। तो दोनों में से किसी भी चीज़ पे ओटीपी भेजा गया होगा, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ओटीपी फिल करेंगे। तो फ्रेंड्स मेरे पास ओटीपी आ चुका, मैं यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करूंगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है आपका ओटीपी सक्सेसफुली वैलिडेटेड किया गया। अब आप यहाँ पे नीचे आ जाएंगे और ये जो कैप्चा दिख रहा है ये आप क्या करेंगे, यहाँ पे फिलअप कर लेंगे, जो भी यहाँ पे जिस तरह से लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आप सबमिट कर देंगे। सबमिट करेंगे, यहाँ पे आपको ओके करना है। जिससे ओके करेंगे तो यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे। और बोल रहा है यहाँ पे कि आपका एप्लीकेशन नंबर ये है और जो आपका जो पासवर्ड है, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है ईमेल हैज बीन सेंट, मतलब आपके ईमेल आईडी पे एक पासवर्ड भेज दिया गया है, ठीक है ना। तो ये आपका एप्लीकेशन आईडी हो गया और जो ईमेल पे भेजा गया है वो आपका एक पासवर्ड हो जाएगा, तो आपकी ईमेल आईडी पे चेक कर लीजिएगा। देख सकते हैं इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन हो गया। अब आपका यहाँ पे जानकारी यहाँ पे दी हुई है। अब क्या करेंगे आप यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन फॉर्म, ऊपर में देख रहे हैं यहाँ पे एक लॉग आउट का ऑप्शन है, गो टू एप्लीकेशन फॉर्म, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो है अगला स्टेप खुल के आ जाएगा कि अब आपको क्या भरना है। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से प्रोसेस हो रहा है। और यहाँ पे आपको सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पे आपको पूरी जानकारी अच्छे से भरना है। यहाँ इसको क्लोज कर देंगे आप। अब देखिए यहाँ पे आपको और जानकारी फिलअप करनी है, जैसे कि देखिए यहाँ पे आपको अपना शादी हुआ कि नहीं हुआ ये आपको बतानी है। उसके बाद से अपने फादर नेम या अगर मैरिड है तो हस्बैंड नेम लिखेंगे, उसके बाद से मदर नेम, ये सब आपको मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार आपको लिखना है। ये पूछ रहा है are you non regular staff working in NB, अगर आप नॉन रेगुलर स्टाफ एनबी में वर्किंग है तो यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा आप यहाँ पे नो करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है क्या आप केंद्र सरकार में तीन साल के निरंतर सेवा कर्मचारी विभाग के कर्मचारी हैं, एनबी नियमित कर्मचारी। तो अगर आप एनबी नियमित कर्मचारी है तो यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा आप यहाँ पे नो करेंगे। देख रहे हैं यस करने पे आपको यहाँ पे जानकारी भरनी होगी, ठीक है ना। अगर है तो जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पे सारी जानकारी है ऑलरेडी। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए नीचे में आपको बोल रहा है कि सरकार द्वारा जारी फोटो पहचान कृपया जारी पहचान पत्र चयन करें। तो आप अपना यहाँ पे आधार कार्ड नहीं आपके पास passport, PAN card, voter ID card, driving licence, इसी में से कोई आपको चूज करना है तो मैं यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड चूज कर लूंगा, ये वोटर आईडी यहाँ पे लिख दूंगा। उसके बाद अपना यहाँ पे पूरा एड्रेस लिखना है। उसके बाद से यहाँ पे अपना पिन कोड लिखेंगे। अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पे यस टिक करेंगे तो ये परमानेंट एड्रेस भी सेम सेम लिख देगा। उसके बाद से यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स मैंने जैसा आपको बताया, मैंने यहाँ पे सभी जानकारी फिलअप कर लिया। मैं यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करता हूँ। देखिए यहाँ पे डाटा सेव सक्सेसफुली दिखा दिया। अब आपको यहाँ पे ओके कर देना है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको अपना मैट्रिक का डिटेल्स फिलअप करना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको अपना इंटर का डिटेल्स फिलअप करना है। अगर आप ग्रेजुएशन वाले पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे, जो डिग्री बताया गया है वो आपको डिग्री वाले डिटेल्स को आपको यहाँ पे जानकारी आएगी भरने के लिए, तो आप यहाँ पे ये भर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे सब चीज़ यहाँ पे बॉक्स है, लेकिन अगर आप इंटर तक पढ़े हैं, इंटर वाले पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं तो केवल आप इंटर तक यहाँ पे डिटेल्स फिलअप कर लीजिएगा। ये नहीं भरिएगा तो भी आपका फॉर्म आगे बढ़ जाएगा, सबमिट हो जाएगा। अब यहाँ पे पूछ रहा पोस्ट ग्रेजुएशन, तो आपके पास नहीं होगा तो आप इसे छोड़ सकते हैं, अगर है तो भर सकते हैं। अब यहाँ पे पेशेवर योग्यता विवरण, ठीक है ना, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे बता सकते हैं, अन्यथा इसे भी आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद से पूछ रहा है एसेंशियल आईटी डिटेल्स, तो आपको यहाँ पे पूछा गया था कि कंप्यूटर के कुछ जानकारी है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं। क्या आपको कंप्यूटर एमएस ऑफिस का ज्ञान है तो यहाँ पे यस कर देना है। क्या अन्य कंप्यूटर कौशल का विवरण आप यहाँ पे दे सकते हैं अगर आप कहीं से पढ़ाई किए हैं तो, ठीक है ना, नहीं किया तो छोड़ भी सकते हैं, नेसेसरी नहीं है। उसके बाद से पूछ रहा है एक्सपीरियंस डिटेल्स, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे एक्सपीरियंस दे सकते हैं, आपको यहाँ पे वरीयता पहले दिया जाएगा अगर एक्सपीरियंस आप डालते हैं, नहीं है तो छोड़ सकते हैं। उसके बाद से पूछ रहा है कि आप हिंदी इंग्लिश ये पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, तो आप यहाँ पे टिक कर लेंगे। और अदर लैंग्वेज भी जानते हैं तो यहाँ पे लिख के उसको भी आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं। उसके बाद से आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर देंगे। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में देखिए क्या मांगा गया है, यहाँ पे अपना क्या करेंगे, पाठ्यक्रम चूज करेंगे टेंथ, उसके बाद से उसका बोर्ड का नाम क्या है, यूनिवर्सिटी किस बोर्ड से आपने क्वालिफाई किया, किस स्कूल से आपने क्वालिफाई किया उसका नाम लिखेंगे, आपका कितना परसेंटेज है, पासिंग ईयर क्या है, और सब्जेक्ट का यहाँ पे आपको नाम लिख देना है। तो पांच सब्जेक्ट होता है मैट्रिक में, पांचों का यहाँ पे बारी बारी से आप नाम लिख दीजिएगा। सेम उसी तरह से आप यहाँ पे इंटर का भी डिटेल्स लिखना है। तो चलिए मैं इसे लिख के आगे का डिटेल्स, फ्रेंड्स मैंने जैसा आपको बताया मैंने यहाँ पे फिलअप कर लिया। अब मैं यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे डाटा सेव सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपको यहाँ पे खास ध्यान ये देना है कि आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना फोटोग्राफ यहाँ पे लगाना है, उसके बाद से सिग्नेचर लगाना है। सेम उसी तरह से आपको यहाँ पे अपना टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट लगाएंगे, चूज करके अपलोड करना है। उसके बाद से यहाँ पे बारहवीं क्लास का, अब देखिए यहाँ पे और आप लगा सकते हैं अगर आप अदर हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं डिग्री का है, उसके बाद से एक्सपीरियंस का है, एनओसी है, ठीक है ना, उसके बाद से यहाँ पे ग्रेजुएशन डिग्री है, पोस्ट ग्रेजुएशन है। तो अगर आप ज़्यादा क्वालिफिकेशन के लिए आवेदन कर रहे हैं तो यहाँ पे लगाएंगे। अब जो आपने आईडी चूज की थी स्टार्टिंग में, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस जो था, आप यहाँ पे क्या करेंगे उसका एक कॉपी यहाँ पे लगाएंगे, ये नेसेसरी है, ठीक है ना। ये क्या होगा, आपको स्कैन करके लगाना है और फोटोकॉपी करके सेल्फ अटेस्टेड करके स्कैन करना है। ये नहीं कि आप उसी तरह से अपलोड कर दिए ओरिजिनल। आपको क्या करना है, उसका फोटोकॉपी करके नीचे में अपना साइन करके तब जाके यहाँ पे आपको ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स है आपको यहाँ पे अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद से यहाँ पे नीचे आपको आना है, क्वालिफिकेशन के हो गया, उसके बाद से यहाँ पे आपको एग्जाम सेंटर, तो देख सकते हैं यहाँ पे पटना यहाँ पे एग्जाम सेंटर दिया हुआ है, विशाखापट्टनम, हर जगह यहाँ पे एग्जाम सेंटर है, बनारस है, दिल्ली है। तो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं जहाँ आपको अच्छा लगे। यहाँ पे आपको तीन प्रेफरेंस देना है एग्जाम सेंटर में, तो आप यहाँ पे एग्जाम सेंटर अपने अनुसार चूज जरूर कर लीजिएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कहाँ एग्जाम देना प्रेफर करते हैं, ठीक है ना। तो उसके बाद से आप यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे आएंगे, इसको टिक करेंगे, ये सब देख सकते हैं टिक करना है। और यहाँ पे सात सौ पचास रुपया था एप्लीकेशन फ़ी, लेकिन यहाँ पे जीएसटी जोड़ के आठ सौ पचासी रुपया यहाँ पे आपको दिखाया गया है। अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं अठारह परसेंट जी एस टी लगाया गया है। अब आपको यहाँ पे नीचे आना है, इस पे एग्री करना है और ये जो कैप्चा भर रहा है इसको भरना है। भरने के बाद से आपको यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन आ जाएगा। आपने जो भी फिलअप किया है ये सारी जानकारी क्या होगा आपको दिखा देगा कि आपने क्या क्या फिलअप किया। अगर उसमें कोई मिस्टेक है तो आप उसे सुधार कर सकते हैं, अन्यथा आप क्या करेंगे यहाँ पे सबमिट करेंगे तो फाइनल सबमिट हो जाएगा। और लास्ट स्टेप में आपको यहाँ पे पेमेंट करना है जो भी यहाँ पे एप्लीकेशन फी दिखा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इस तरह से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इस नोटिफिकेशन को आप पढ़िएगा तो आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपको यहाँ पे किस तरह के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कब एग्जाम होगा, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे दी हुई है। तो एक बार आप जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर कोई दिक्कत होती है तो आप ये हेल्पलाइन नंबर पे बात कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो यहीं तक फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever.